गुद मॉर्निंग स्टुदेंट्स लेट्स कंटिन्यू चैप्टर वन फिंच नाम की एक बर्थी थी के उसकी बीक में अलग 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 बरियेशन देखे थे हमने है ना वुद में पढ़ा था और यह वरियेशन कूँ आया थे उनकी सुअध़ की वज़े से तो जो डार्वीन थे ठीके उन्होंने उनको ऐसा लगा कि यह जो फिंच थे ठीके वह इकवर्डूर से इकवाडोर से थे बेसिकली ठीक है और वहां से फिर वो उड़के अलग-अलग गैलपएगोस के अलग-अलग आइलेंड में गए ठीक है उन्हों ने क्या किया बहुत जाधा इशाली देखने को मिला थिक उसमें बहुत जाधादा देखने को में तो जवे होद जी doc घूर्ण हो ऑन के सर्वाइवल के मटला उस पाटिकुलर आइलेंड में उनके सर्वाइवल के लिए चाहिए था चिक है इसकोड ओनली हाव बीन पॉसिबल दूटो वरीएशन इन ग्रूप फिंच और यह सिर्फ तभी हो सकता था जब फिंच के जो फिंच इसके ग्रूप थे थी कि उसमें वरीएशन पॉसिबल हो जो चिक है देवलोप्मेंट आफ दिफेंट इस अफिंच इस सिमिलर गूप चिक है तो जैसे डाविन ने ग्यालपेगोस में फिंच की अलग अलग वेराइटी देखी थी है ना तो लेकिन यह सभी ओरिजनेट कहां से होई थी एकवडूर से ठीक है एक प्लेस है वहां से ओरिजनेट हुई थी वहां से वह उड़के अलग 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 कारण उसमें फिर तरह तरह के इवैल्यूएशन स्टार्ट हुए ठीक है पिंचेज विस प्रामिनेंट प्रामिनेंट्ली विजिबल वरियेशन इन टाइप अफ बीक वर रिलेटेड एंड हैड तो जिनकी बीक में अलग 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 एवैल्यूएशन देखने को मिले ठीक ठीक है जो फ्रूट्स खारे उनकी बीक कैसी है जो बर्ड्स खारे उनकी बीक कैसी है और जो सीट्स खारे उनकी बीक कैसी है ठीक है Such characters as the type of beak and finches which had diversified structurally and functionally from same origin type are called homologous characters ठीक है अब देखो Darwin ने क्या देखा कि Such characters as the type of beak and finches which had diversified structurally and functionally यहाँ पर देखो finch का सिर्फ एक character कौनसा character beak ठीक है बीक में diversification देखने को मिला बीक में अलग-अलग changes देखने को मिले ठीक है हाला कि उनका जो basic character था वो क्या था same था basic character मतलब किसकी बात कर रहे हम यहाँ पर beak की बात कर रहे है चोच की बात कर रहे है ठीक है तो ऐसे species को उनोंने क्या है ऐसे characters को उनोंने क्या क्या हाँ होता है कि जिनका टाइप एक होता है ठीक है जिनका ओरीजीन एक होता है लेकिन diversification के कारण उनका structure और function अलग-अलग हो जाता है ठीक है तो यही क्या होता है आपका homologous character Darwin had considered these as very strong evidence for evolution ठीक है तो Darwin ने इन सभी चीजों को बहुत जादा strong evidence माना ठीक है evidence theory, evolution theory प्रूब करने के लिए ठीक है let us observe some characters first in plants and then animals to find out more homologous character ठीक है तो आईए plants में हम homologous character देखते हैं homologous character क्या होते हैं जिनका origin एक होता है ठीक है जिनका original type से होता है बस time के साथ-साथ habitat के कारण उनके अंदर बहुत सारे evaluation आ जाते हैं ठीक है तो यहां पर देखो plants में इसकी stem कैसी है ठीक है root देखो फिर यह देखो फिर इस वाले plant की stem देखो और इस वाले plant की stem देखो ठीक है यू में observe different types of stems in plant आपको अलग-अलग stem देखने को मिल रही है some types are shown in 8a with the help of the figure your own prior observation and discuss discussion with your friends and list all the different plants in which you can see stem that appear to perform different functions ठीक है तो यहां पर देखो stem A की है लेकिन उसका function अलग-अलग हो रहा है ठीक है यह देखो यह वाली जो stem में यह food store करके रख रही है ठीक है प्रिकर 8a shows the फिकर 8a shows stems of strawberry that have role of role in reproduction stem of passion flower that have role in climbing potato stem that have mainly the function of storage of food and reproduction and stem of lemon developed into thrones मेली प्रोटेक्टिव इन फंक्शन ठीक है तो यहां पर देखो चार प्लांट है कौन-कौन से है सबसे स्ट्राबरी ठीक है स्ट्राबरी की stem का function क्या है वो reproduction का role play कर रही है ठीक है उसके बाद second देखो stem of passion flower यह जो passion flower है उसकी stem का role क्या है क्लाइम्बिंग ठीक है यह चड़ने का काम कर रही है क्लाइमबर है फिर थर्ड देखो पोटेटो की stem क्या है food storage का काम कर रही है साथी साथ reproduction में भी help कर रही है और फौर्थ आपका है lemon ठीक है लेमन की stem क्या कर रही है इसमें काटे निकले हुए है मतलब यह protection का काम कर रही है ठीक है तो देखो stem एक ही है सब में ठीक है all these stems are diversified both structurally and functionally but indicate the same origin as all these are stems ठीक है तो यह सभी क्या है अलग-अलग structure और function तो शो कर रहे है लेकिन इसमें एक common चीज़ क्या है कि यह सभी के सभी stem है ठीक है तो this is your homologous characters you can यहाँ पर picture में देखो अलग-अलग bird ठीक है अलग-अलग organisms के आपको पैर दिख रहे होंगे ठीक है हाथ और पैर you can observe the wing of bat flippers of dolphin यह देखो यह bat का wing है ठीक है dolphin का flipper है four limb of sheep ठीक है sheep का four limb है यह देखो और क्या है dogs dog का भी है सामने वाला पैर as well as human and mice ठीक है human का भी है और mice का भी है all apparently have the similar set of bones in them ठीक है एक चीज़ यहां देना सभी में जो set of bone है ठीक है वो similar है मतलब यहां पर भी देखो एक लंबी bone आई उसके बाद 4-5 bone यहां निकली हुई है यहां पर भी देखो similarly bird में भी ठीक है bat में भी 1-2-3-4-5 human में भी और mice में भी ठीक है sheep में और dog में भी तो all apparently have the similar set of bones in them as for example the humans हीउमरेस रेडियसेंड अलना और प्रमेनेंटली विजिवल इन आल दीस ओर्गनिजम्स ठीक है यह तो सभी में जो बेसीक स्ट्रक्चिर है वो लगभाग सेम ही है इन सभी का ओरिजिन सेम हैं बट फंक्शन अलग अलग है तो इसे हम क्या कहते हैं हुमोलोगस ओर्गन ठीक है ऐसा माना कहता है कि सभी एक ही एंसेस्टर एक ही पूरवद से आए है contrary to this if we find functional similarity in organ of different origin like wings of birds, butterflies, we call such organ as analogous organ ठीक है और इसके just opposite अगर function same होगा और organ different होगे तो यह क्या होता है आपका analogous organ ठीक है जैसे हमारे हाथ ठीक है और butterfly की wings हमारे हाथ और bat के wings तो इनका structure अलग है लेकिन function एक है बैड भी क्या करता है, hold करता है अपने wings से, ठीक है, हम क्या करते हैं, अपने hand से hold करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, structure अलग है, लेकिन function same है, तो इसको क्या बोते हैं, analogous character, ठीक है, while the wings in birds have developed from their four limbs, those of butterfly are mainly from their skin, ठीक है, तो जो birds के wings थे, ठीक है, वो किस से develop हुए हैं, उनके four limbs से, four limbs मतलब जो उनका pair होता है, सामने का pair, ठीक है, और butterfly का किस से develop हुआ है, उनके skin से, ठीक है, Now, selection of evolution, as the journey of the beagle came to an end, the crew returned to England, Darwin started putting together pieces of information that he had collected all through the voyage from the different continents, ठीक है, तो जैसे बीगल जो sheep था, वो अपनी journey के end पे पहुँचा, ठीक है, सभी crew, जो थे, Ship में जितने भी लोग थे, वो सभी England वापस चले गए, ठीक है, तो Darwin ने क्या किया, जो भी information उन्होंने collect की थी, अलग-अलग continents से, अलग-अलग places से, ठीक है, अपनी पूरी पाँच-छे साल की journey में उसको उन्होंने एक साथ रखना शुरू किया, ठीक है, तो उन्होंने ये सारी चीज़े देखी, तो क्या observe किया, उनको ये पता था, ठीक है, कि जो character में, ठीक है, domesticated animal और crop, मतलब जो हम pet पालते हैं, ठीक है, और जो crop हम उगाते हैं, तो उसकी, उसमें human अगर चाहे, तो changes कर सकता है, ठीक है, अब कैसे changes करेगा, एक example देखना, जै हैं, तो नई breed आती है, है न, तो ये कौन करता है, human करता है, मतलब human क्या कर रहा है, उसको जिस breed का puppy चाहिए, वो उन दोनों अलग अलग breed के dogs को cross कर भा रहा है, तो उसको जो desired breed है, उसका puppy मिल रहा है, ठीक है, तो ये human क्या कर रहा है, selection कर रहा है, कि इसका breed का सेलेक्शन कर similarly अगर farmer की बात करें तो जादा production के लिए अच्छी production के लिए क्या करते हैं farmer आजकल hybrid tree लगा रहे हैं जो आप market में देखते होगे कि जो भी fruits हा रहे हैं वो सब hybrid होते हैं hybrid मतलब क्या कि पहले farmer खुदी breed select कर लेता है जो जादा जल्दी grow कर जाते होंगे जो जादा फल देते होंगे तो farmer अपनी income बढ़ाने के लिए ऐसी breed को select कर रहा है तो यहाँ पर selection हो रहा है इसका breed का ठीक है तो Darwin ये चीज जानते थे selective breeding among a species of organisms with preferable characters by human is called artificial selection ठीक है इस कॉंडलाइन कर लेंगे कि कहां गया selective breeding selective breeding मतलब breed select करके जितने भी organism से उनकी species अलग-अलग species में breed select करके ठीक है उसके बाद जो भी character prefer किया जाता है ठीक है human के द्वारा वो ही क्या होता है आपका artificial selection है ठीक है Darwin started thinking of that if human could select the bring about and bring about changes in characters of organisms could the presence of diverse organisms in nature be result of some process of selection occurring यह ठीक है तो Darwin को यह पता था कि human selection कर रहा है ठीक है तो उससे जो भी changes आ रहे हैं मतलब एक अलगी तरह की species देखनी को मिली ठीक है पहले क्या हो रहा था कि नाचरल सेलेक्शन चल रहा था है ना मतलब human से human cat से cat dog से dog अभी human ने क्या किया कि selective breeding चालू कर दी मतलब दो प्लांट के case में दो अलग लग लग ब्रीड के plant से उसने एक नई breed डवलप कर ली ठीक है तो कहीं नगी जो changes दिख रहे थे तो उसके लिए responsible कौन लग रहा था दार्विन को human ही लग रहा था था ठीक है वाई what type of selection is selective breeding by human called ठीक है तो human जो भी selective breeding करता उस process को क्या बोलते है artificial selection ठीक है Darwin suggested that the process of natural selection was instrumental in the evolution of one form to another resulting the diverse form of species found in nature to understand the process of natural selection would you need to do the project work ठीक है तो natural selection को समझने के लिए एक प्रोजेक वर्क है क्या है इसमें कि रेडिश प्लांट लिया हुए ठीक है नियरली टू यहां पर फिर यह देखू नियरली टू डेकेड्स आफ्टर दो वयाज अफ्टर दो वयाज अफ्टर बीगल अनदर सांटिस नेम के अलफ्रेड रसेल उन्होंने भी अपनी जर्णी इंग्लेंड से स्टार्ट की कहां के लिए अमेरिकन और एशियां सब कॉंटिनेंट्स के लिए वह अन्होंने भी अमेरिका और एशिया के सब कॉंटिनेंट्स के बहुत सारे बटरफ्लाइज और मैमल्स को लेकर बहुत बड़ी स्टाडी की थी कि और उन्होंने भी उनके पास भी सेम कंक्लूजन आया जो डार्विन के पास था वेलेक अलसों जजेस्टेट डाट ओर उर्गनिजम्स एवल्ड फ्रम प्री एग्जिस्टिंग और इसलेक्टिव प्रॉसे इन नेचर अकॉर्ड सब स्पॉंटेनियसली और नन इंटेंशनली गिविंग राइस तो डायवर्स फोर्म उस्पीशीश प्रेजिशेश और दूसरा क्या है सेलेक्टिव प्रॉसेस से भी चेंजेश आते हैं जो स्पॉंटेनियसली होती है नोट इंटेन इंटेंशनली तो अर्थ में अलग-अलग तरीके के स्पीशीश जो है ठीक है अलग-अलग सेम और्गनिजम्स की अलग-अलग स्पीशीश देखने को मिलत तो यह क्यों होता है कि यहीं सेलेक्टिव प्रॉसेस के कारण है ठीक है सेलेक्टिव प्रॉसेस के कारण क्या होता है अब जैसे यहां पर पिक्चर में क्या था रेडिश प्लांट आपको दिख रहा है ठीक है एक प्लांट में बहुत सारे रेडिश फिल्ड लगे ठीक है बाद आई तो कुछ प्लांट बह गए ठीक है और यहां पर कितने बच्चे सिर्फ इतने बच्चे तो यह दोनों का जो भी सेलेक्टिव सेलेक्शन प्रोसेस होगा उसमें से इन टाइप के ही निकलेंगे ठीक है अब यहां से जो बागी बाद में बह के चले गए दूसरी उन लोगों के सेलेक्शन प्रोसेस से उन लोगों के रिप्रोडक्शन से एक अलग तरीके का ब्रीड या स्पेशिस देखने को मिलेगा तो यह जान मुझकी कोई नहीं कर रहा है जो वेरियेशन देखने को मिल रहा है यह जान मुझकी कोई नहीं कर रहा है यह हम सिंपल आप और आपके भाई एक जैसे दिखते होगे तेक है, आपका character, आपके ममी पापा के character से किसी से मिलता हो, character मतलब look wise, ठीक है, आखें, आपके नाक, आपके बाल, जो भी, ठीक है, अब थोड़ा बहुत आपका, आपकी दादी या दादर से भी मिलता होगा, ठीक है, तो थोड एक है कि इम्हेdoor कॉछ खारेक्टर निया तो यहीं का एपका डाइवर्सिफिकेशन प्रह को अब है vai अच्छी किस्म प्यादा की गई है अब देखो कैसे होता है अच्छी किस्म प्यादा की गई है यह देखो यह इन दोनों के यह दोनों प्रांट यूज ख millennia इससे क्या कौन कौन से होए देखो खोल्रभी स्टेम घाए फिर रैडिश रूट फिर ब्रोकली आया तो फिर क्या आया है मस्टर्डा आया फिर इससे क्याबज आई और कॉलिट लावर आया ठीक है तो यह सब क्या है artificial selection artificial selection से हम बहुत ज़्यादा desired देखे desired और अच्छी breed बना सकते हैं now story of evolution Darwin and Vellek together suggested the following based on evidences and rigorous study तो क्या क्या उन्होंने evidence देखे evolution के लिए और क्या थोरी दी variation found in organisms led to the diversity in the ability of them to survive in nature तो जो भी variation मिले organisms में उससे क्या हुआ कि led to the diversity in the ability of their ability of them to survive in nature तो किसी भी nature में survive करने के लिए उनकी अलग-अलग capability देखने को मिली ठीक है some live long while other for a short period of time अलग-अलग जीते थे कुछ बहुत लंबी किसी की एज बहुत लंबी थी ठीक है कुछ बहुत short time के लिए जिन्दा रहते थे some produce more offsprings while other produce less offspring ठीक है offspring मतलब बच्चे ठीक है human के इने जिस भी species के आब बात कर रहे है उसके offspring तो कुछ के offspring बहुत ज़्यादा होते थे और किसी किसी के काम होते थे ठीक है population of these have greater ability to survive have more chances of evolving over the others ठीक है तो जिसकी population ज़्यादा होती थी उसमें ज़्यादा evolution देखने को मिलता था Thus over the time we have new composition of the population of organisms with those apparently suited better to a certain sets of environmental conditions ठीक है तो जैसे जैसे time बीता तो यह देखने को मिला कि जिसकी population ज़्यादा होती है वो environment में ठीक है ज़्यादा अच्छे से survive कर पाता है और अपने और उस species में ज़्यादा evolution देखने को मिलता है ठीक है नेक्स्ट इस new varieties of organisms में मर सदेनली फ्रम प्री अग्जिस्टिंग वन ड्यू टू नैच्रल क्लेमटी के कारण जैसे हमने देखा था रडिश प्लाइंट फील्ड में बाड आई थी ठीक है उपर हमने पिक्चर में देखा था तो नेच्रल क्लेमटी के कारण क्या होता था कि प्री अग्जिस्टिंग और्गनिजम्स होते थे ठीक है उनसे ही अचानक से नहीं variety मिल जाती थी ठीक है थार्ड इस वेरियस organisms have had similar ancestors and thus evolutionary relationship may be represented by diagram showing the branch trees ठीक है तो जो अलग-अलग organisms थे ठीक है उनके ancestor यानि उनके पूरवच एक ही थे ठीक है तो जो उनका evolutionary relationship है वह कुछ इस तरह से दिखता था ठीक है देखो जैसे यहाँ पर first इससे क्या हुआ यह A ठीक है फिर यह निकले B फिर यह C फिर यह D तो यह जो branch दिख रही है यह क्या है यह आपका species है ठीक है इससे कौन कौन सी species निकली है यहाँ से यह फिर यह अलग अलग ठीक है फिर इससे यह फिर इससे यह तीन फिर इससे एक ही निकला देखो population भी बता रहे है यहाँ पर ठीक है यह एक ही निकला मतलब यहाँ पर ज़्यादा evolution देखने को नहीं मिला फिर यहां पर थोड़ी जाद हुई फिर यहां पर फिर यह तीन देखने को मिला फिर यह आगे बढ़ा तो यहां पर देखो कितने सारा आपको variation देखने को मिल रहा है तो यह क्या है आपका variation Variations are found in population of organisms variation कहां देखने को मिला जहां बहुत सारी population थी Only some variations और variable characters pass on from one generation to another तो जो characters pass होते थे वो पूरे के पूरे characters नहीं pass हो रहे थे सिर्फ कुछ character ही pass हो रहे थे एक generation से next generation Such variations over generations lead the formation of population of organisms that may show remarkable change from their ancestral types तो ऐसी variations से क्या हुआ कि वो लोग अपने ancestors से धीरे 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 अलाग होते गए These variations often prove to be advantageous for the organisms that have them over other 6th is population of organisms that have advantageous variation usually start growing more profusely in an area affecting the population of composite composition there ठीक है तो क्या हुआ कि जो जादा advantageous variation थे ठीक है वो बहुत जल्दी grow कर गए और उससे क्या हुआ उसकी population भी और affect हुई ठीक है और जो less advantageous थे ठीक है वो replace कर दिये गए ठीक है more advantageous variation वाले organism से तो फिर उन्होंने क्या सोचा कि जो dinosaur extinct हुए है ठीक है उसकी वज़ा more advantageous variation ही तो नहीं है कहीं तो यहाँ पर देखो branch tree of evaluation of finches showing common ancestor देखो बुक में आपको यह clearly देखने को मिलेगा कौन है large ground finch ठीक है इसके ancestor कौन यह कौन थे seed eater थे अब देखो यह sharp big ground finch ठीक है बीग कैसे change हुई अब उसके बाद यह कौन है cactus flower eater थे ठीक है इसकी बीग देखो थोड़ी सी और शाप हुई फिर यह कौन है large cactus ground finch ठीक है उसके बाद में यह seed eater है यह कौन है medium ground finch ठीक है फिर यही ground finch है जो tree finch बने फिर यह insect eater बन गए ठीक है उसके बाद यह गए फिर यह bird eater बन गए और यह वार्बलर fringe बन गए ठीक है तो किस तरह से evaluation हुए ठीक है अटो फिरूबर अगले फिरूबर पैसियाशन थे टीक है अगले, फिरूबर स्दीक है पैसियाशन थे फिरूबर बीक अलग थी जो सीड खा रहे थे उनकी अलग थी जो फूट खा रहे थे उनकी अलग थी लिगेरं ऑपने एन्वार्मेंट को शूट करने के लिए जो चेंजेस करते हैं या जो चेंजेस होते हैं उससे क्या कहते हैं अडापटेशन अडापटेशन क्या है ऐसा चेंजेस ठीक है किसी भी organism में ऐसा changes जो वहां के available food resources और उसके environment में उसको easily रहने के लिए होता है ठीक है यही क्या होता आपका adaptation Were dinosaur not well adapted to the changing condition of environment that they could not survive and become extinct तो क्या dinosaur के साथ ऐसा कुछ हुआ कि जो environmental changes हो रहे थे ठीक है वो उनको adapt नहीं कर पाए और extinct हो गए क्योंकि यहाँ पर हमने तो देखा कि finches जो थी वो food resources की availability के हिसाब से अपने आपको उन्होंने ढाल लिया ठीक है तो इस तरह से उसमें changes भी हो गए तो आज भी हमको देखने को मिलते हैं जो चिडिया sparrow जिसको बोलते हैं ठीक है लेकिन dinosaur के साथ सच मुझ क्या ऐसा कुछ होगा इतना जादा change होगा उस time में कि वो उनको time ही नहीं मिला अपने आपको adapt करने का उस condition को adapt करने का अपने आपको change करने का ठीक है तो इसलिए हो सकता है वो शायद extinct हो गए Darwin had observed that the finches of gallopagos were so varied that finches of one island could not be breed with finches of other island ठीक है तो Darwin नहीं देखा कि gallopagos island में जो finches की variety थी वो इतनी अलग थी कि दो अलग अलग island के finches एक दूसरे के साथ breed नहीं कर सकते थे ठीक है मतलब इतने जादा अलग थे the evolution of organisms such that they vary so much as not being able to enter breed had been considered as a process of speciation ठीक है अब speciation क्या होता है एसे organisms ठीक है sorry the evolution of organisms such that they vary so much as not being able to interbreed अपला इतना जादा evolution में इतना जादा change हो जाता है कि दो अलग अलग species interbreed नहीं कर पाती रिप्रोड्यूस नहीं कर पाती ठीक है इसे ही क्या बूला गया process of speciation the process may fast due to natural climates or slow otherwise ठीक है तो यह process fast भी हो सकती है और slow भी हो सकती है now what are species species were considered to be those group of organisms even during Darwin's time that could sexually interbreed and produce offspring that were viable ठीक है तो species क्या होती है एक ऐसा group होता है organisms का ठीक है जो interbreed करता है और offspring प्रोड्यूस करता है ठीक है the definition of species on the basis of their ability to interbreed sexually is considered as biological species concept ठीक है और यह जो process था ठीक है ability to interbreed sexually ठीक है इस process को इस process से जो species होते थे ठीक है यह इस process को क्या नाम दिया गया biological species concept मतलब biological वो लोग interbreed कर रहे थे Darwin was concerned regarding this definition as he had observed several species of tortoise, reptiles, etc. that could interbreed but were so varied that it would have been better to consider them as a new species ठीक है लेकिन Darwin ने कुछ reptiles और tortoise को भी देखा जो interbreed कर रहे थे ठीक है लेकिन उनसे जो offspring आ रहे थे वो उन दोनों से बहुत जादा लगते ठीक है तो इन्हों ने इसको क्या नाम दिया new species, though the definition of biological species has helped us to organize them under the schema of the system of classification from two kingdom to five kingdom, etc. ठीक है तो biological species की definition से हमें क्या समझने को मिला एक जो हमने line 9 में आप लोगोंने पढ़ा होगा ठीक है two kingdom से लेकर five kingdom का जो system था जो classification था ठीक है वो ज्यादा better समझने को मिला किस कारण biological species के कारण अच्छाइब लिए लेकिन यह क्या नहीं पताता ऐसे bacteria और प्लांट जो अशेक्शली रिप्रोडूस करते हैं उनके बारे में ज्यादा knowledge नहीं देता है Darwin had been conducting experiments to find out how variation came to occur among organisms and how they were inherited ठीक है तो Darwin उसी चीज़ के लिए study करते रहे और experiment करते रहे कि कैसे variation होता है और कैसे वो characters inherited होते हैं कि inherited मतलब एक दूसरे में पास होते हैं he had conducted extensive experiment on plants like marabillies and animals like pigeon ठीक है तो उन्होंने अपने experiments बहुत सारे experiment भी किये तो कौन सा plant उन्होंने लिया था marabillies और animal लिया था pigeon ठीक है about in chapter 15 ठीक है तो उन्हीं के time के एक और scientist थे कौन ग्रेगर जोहन ठीक है उन्होंने क्या किया उन्होंने भी यह सारी चीज़ों का experiment किया जिसके बारे में आप lesson 15 में पढ़ोगे कि ठीक है